छुले बात करते हैं आज के मौसम की तो मुद्र प्रदेश में पिछले 24 घंटे में 21 से जादा जलो में तेज बारिश हुई प्रदेश की दो प्रमुख नदियां जो की नर्मदा और छिप्रा उफान पर हैं वो जैन में कई घाट और मंदे शिप्रा नदी में डूग गए हैं हिमाजर प्रदेश के बारिश के चलते 73 सड़के बंद कर दी गई हैं इनमें से 35 शिमला में, 20 मंदी में, 9 कांगडा में, 6 कुल्लू में, 2 किन नौर में और 1 उना जिले में बद है इधर उत्रप्रदेश के बलिया की बात करें तो वहां भी सर्यू नदी में पीपा पुल पहक्या लखीमपुर खिरी में, नाले में, दो यूबग डूग गए इसमें से एक की मौत भी हो गई आज राजस्थान के चार जिलो में बारिश का रेड अलर्ट है हमासर प्रदेश में 27 जून को मौनसून सीजन की शुरवात से लेकर 23 अगस्त को हुई थी तब तक बारिश से जुड़ी घटनाओं में अब तक 140 लोगों की जान गई है और राज को लगभग 1212 करोड रुपे का नुकसान हुआ है अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में बने सिस्टम के प्रभाव से राजस्तान के दक्षणी हिस्सों में भारी बारश शुरू हो गई है आज राजस्तान के चार जिलों में आतिभारी बारश का रेड अलर्ट जारी क्या गया है वही 10 जिलो में ओरेंज और 18 जिलो में यलो अलर्ट जारी क्या गया है